फ्रेंड्स, तो आई होप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। जैसा कि अपन ने पिछला पेपर बनाया था आपके लिए गैस पेपर एग्री इंफॉर्मेटिक्स का, ठीक है, उसमें से हूबहू अस्सी परसेंटेज वो का वो पेपर मिला था आपको देखने को, ठीक है। तो अब जो आपका नेक्स्ट है वो है एग्रोनॉमी का, ठीक है। पहले तो जो तेरह तारीख का था आपका एग्रो इन्फॉर्मेटिक्स का था, और अब पंद्रह का आपका है किसका, हॉर्टिकल्चर का। और हॉर्टिकल्चर के बाद में अपना आज का जो अपन सब्जेक्ट का गेस पेपर बनाएंगे वो है एग्रोनॉमी। किसका है? एग्रोनॉमी। एग्रोनॉमी इसका जो कोड होता है A G R O N triple one, ठीक है, ये इसका कोड हो गया। तो मैं बता दूं, अगर दोस्तों आपने जो पिछला पेपर चेकआउट नहीं किया तो एक बार जाकर आप पहले वो पेपर चेकआउट कीजिए, ठीक है। उसके बाद में जो आपने जो वीडियो मैंने डाल रखी है उसको एनालिसिस कीजिए, पेपर और जो आपकी वीडियो है उसको एनालिसिस कीजिए, उसमें से हूबहू अस्सी परसेंटेज आपको पेपर मिला है गेस पेपर में से, ठीक है। तो ऐसा ही आपका हमेशा जो पेपर है वो मिलता रहेगा, और आशा करता हूँ कि आपका पेपर अच्छा गया होगा इन्फॉर्मेटिक्स का, और आने वाले जो पेपर हैं वो भी अच्छे होने चाहिए आपके, ठीक है। ऐसे ही आपकी तैयारी को मजबूत बनाए रखें। जो आज का अपन जो पेपर है वो है एग्रोनॉमी का, ठीक है। तो लास्ट तक बने रहिए वीडियो के, वीडियो को स्किप ना करें, ठीक है। अब चलते हैं अपन जो एग्रोनॉमी का है उसके अंदर पहला जो क्वेश्चन है, सभी को पता है कि जो अपना तीन चार इसमें कितने आते हैं आपके, दो भाग आते हैं, ए भाग और बी भाग। ए भाग के अंदर आपके क्या पूछे जाते हैं, आपके ए भाग के अंदर तो पूछे जाते हैं फिल इन द ब्लैंक और ऑब्जेक्टिव, ठीक है। और जो आपका बी भाग आता है उसके अंदर तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तीन क्वेश्चन दूसरा और तीसरा और चौथा। दूसरे क्वेश्चन दस क्वेश्चन करने पड़ते हैं, तीसरे क्वेश्चन में पाँच क्वेश्चन करने पड़ते हैं। और जो बीकानेर यूनिवर्सिटी के अंदर आते हैं उनको चार चौथे क्वेश्चन के अंदर तीन क्वेश्चन करने पड़ते हैं। और जो आपके ए you JODHPUR मान लो, एस के एन मान लो, उदयपुर मान लो, उसमें दो क्वेश्चन करने पड़ते हैं चार क्वेश्चनों में से, ठीक है। अब चलते हैं आपके दूसरे क्वेश्चन की तरफ, दूसरे का पहला। और आपको मैं एक बात और बता दूं, जो आपको ये गेस पेपर आपको मैं प्रोवाइड करवाऊंगा, ठीक है, इससे दो या चार दिन पहले मैंने एग्रोनॉमी की क्लासेस डाल रखी है, एक मैराथन क्लास चलाई थी, ठीक है। उसमें से ये जो आज गेस पेपर बनाऊंगा वो डेढ़ घंटे के अंदर मैंने कवर करवा दी है पूरे, ठीक है। और ये पेपर आपको जो ये क्वेश्चन गेस पेपर प्रोवाइड करवा रहा हूँ, अब इनके पूछोगे कि सर इनके आंसर कहाँ मिलेंगे, तो जो मैंने क्लासेज करवा रखी है अच्छे से and sweet and easy language से, तो वहाँ पर आप पहले जाकर चेकआउट कीजिए, अच्छे से क्लासों को एंजॉय करके लीजिए, ठीक है। उसके बाद में जो आपका गेस पेपर है वो आपको पूरा ए टू जेड मिलेगा, ठीक है। और मैं आशा करता हूँ आपकी तैयारी बहुत अच्छी होगी, ठीक है। और अच्छे से पेपर को करके आया करो, ठीक है, क्योंकि अब पिछला जो पेपर अच्छी अस्सी परसेंट मिला था तो मैं तो मान के चलता हूँ आपको पहले मैं वीडियो के अंदर बोला था कि ठोक के करके आने हैं, और जो आज का जो पेपर है वो छप गए ऐसे मान लो, जो आपको क्वेश्चन कर रहा हूँ वो आपके छप गए, ठीक है। अब ले लेते हैं पहला, पहला लेते हैं agriculture, agriculture, ठीक है। पहला ये आ गया आपका, इसी के अंदर लिखिए आप वह अंतःसस्य, अंतःसस्य हो गया, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन हो गया आपका। अब सेकंड क्वेश्चन डालिए आप, सेकंड क्वेश्चन के अंदर अपन लेते हैं हार्वेस्ट और मैच्योरिटी, कटाई व पकाव, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन हो गया। अब लिखिए आप, तीसरा है वाटर यूज इफिशियंसी, बोले तो जल, जल उपयोग दक्षता व जल अपरदन, जल अपरदन। तीन क्वेश्चन कंप्लीट हो गए अपने, ठीक है। इसके बाद में लिखिए चौथा है आपका फसल खरपतवार, फसल खरपतवार प्रतिस्पर्धा, प्रतिस प्रतिस्पर्धा व इसी के अंदर है आपका एलिलोपैथी। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, एलिलोपैथी, ठीक है। ये आपके कितने क्वेश्चन कंप्लीट हुए? चार क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। पांचवा क्वेश्चन आपका है आधार बीज या आधार सीड, नाभिकीय बीज, ठीक है, प्रमाणित बीज, प्रजनक, ठीक है। आपके जो ये सीड है, प्रजनक बीज ले लो, प्रमाणित बीज ले लो, आधार बीज ले लो और नाभिकीय बीज, इनको एक बार देखे जाना, आपको परिभाषा छोटे क्वेश्चनों के अंदर कंफर्म पूछेगा, ठीक है। ऐसे मान लो छप गए, ठीक है। अब छठा क्वेश्चन है आपका अम्लीय मृदाएं व क्षारीय, अम्लीय मृदाएं व क्षारीय तथा लवण प्रभावित मृदाएं, मृदाएं आपको बतानी है। ठीक है, अब आपके छः क्वेश्चन हो गए। ठीक है, अब भी छः क्वेश्चन हुए ना, तो उसके बाद में है आपके सातों क्वेश्चन ले लेते हैं अपन। गुणवत्ता बीज और आदर्श पादप। सातवां है गुणवत्ता सीड व आदर्श पादप या प्लांट। ठीक है, ये आपका सातवां क्वेश्चन हो गया। इसके बाद में है आप ले लो आठवां है आपका उत्तेरा फसल तथा उत्तेरा फसल तथा निरपेक्ष खरपतवार, निरपेक्ष सॉरी निरपेक्ष निरपेक्ष खरपतवार। ठीक है, ये आपके क्वेश्चन हो गए कितने, आठ क्वेश्चन हो गए। इसके बाद में लिखिए आप नौवां क्वेश्चन आपका है एजोला व real value of seed, sorry इसके अंदर आप एजोला व आप ले लीजिए, एजोला हो गया आपके सस्य विज्ञान, सस्य विज्ञान। ठीक है, दसवां क्वेश्चन आपका है सीड व real value, real value of seed, real value of seed. ठीक है, ग्यारहवां क्वेश्चन आपका है वीडनाशी या वीड्स, सॉरी पहले अपन टिलेज ले लेते हैं। भूपरिष्करण, भूपरिष्करण, भूपरिष्करण ले लेते हैं या ओ व शाकनाशी, ठीक है। ग्यारह क्वेश्चन हो गए। बारह क्वेश्चन आपका है इरिगेशन या सिंचाई तथा फसल की जल मांग, फसल की जल मांग, ठीक है। ये आपके बारह क्वेश्चन हो गए। तेरहवा क्वेश्चन आपका है, तेरहवा क्वेश्चन ले लेते हैं अपन, माइक्रो व मैक्रो पोषक तत्व, माइक्रो और मैक्रो पोषक तत्व। अब एक बार देख लेता हूँ कौन सा रह गया। अब एक ये भी लिख लो, क्रॉप्स रोटेशन, क्रॉप रोटेशन व क्रॉप, क्रॉप रोटेशन, एक बार ये भी लिख लेना, ठीक है। अब बात करें अपन आपके जो दूसरा क्वेश्चन आता है उसमें से तेरह क्वेश्चन आएंगे। तेरह क्वेश्चन में से आपको कितने, दस क्वेश्चन करने पड़ते हैं, ठीक है। प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का आएगा, तो मतलब कितने नंबर का आएगा, दस नंबर का मैटर हो गया। जो कल जो मैंने पिछला जो पेपर बताया था आपको उसमें से रूबहू अस्सी से पिचासी परसेंट का समथिंग ये का ये पेपर मिला था। तो ऐसे मान लो कि आपके जो एग्जाम आएगी उसमें जो क्वेश्चन आते हैं वो ऐसे मान लो कि आज छप गए हैं, ठीक है। ये नोट कर लो, आपके दिमाग में सेट कर लो, ये क्वेश्चन आपके छप गए। पहला क्वेश्चन आपका एग्रीकल्चर व अंतःसस्य, दूसरा क्वेश्चन आपका कटाई व पकाओ, तीसरा क्वेश्चन है जल उपयोग दक्षता व जल अपरदन। बोले तो जल उपयोग दक्षता को अपन वाटर यूज इफिशियंसी भी बोल सकते हैं, ठीक है। फसल खरपतवार प्रतिस्पर्धा व एलिलोपैथी, ठीक है। आधार एलिलोपैथी में क्या होता है कि जो मतलब सीड होते हैं वायु के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। आधार सीड, नाभिकीय सीड, प्रमाणित और प्रजनक बीज। अब जो आपके किसान ज़्यादातर उपयोग में लेते हैं, ठीक है, किसान भाई वो कौन से लेते हैं, प्रमाणित बीज लेते हैं। अम्लीय मृदाएं व क्षारीय तथा लवणीय मृदाएं कौन सी है, गुणवत्ता सीड व आदर्श प्लांट बोले तो पौधा कौन सा है, उत्तेरा फसल तथा निरपेक्ष खरपतवार के बारे में बताना है। नौवां क्वेश्चन आपका है एजोला व सस्य विज्ञान, सीड व रियल वैल्यू ऑफ सीड, भूपरिष्करण व शाकनाशी बताना आपको। बारहवां क्वेश्चन सिंचाई तथा फसल की जलमांग बतानी है। तेरहवां क्वेश्चन माइक्रो व मैक्रो पोषक तत्व बताने हैं कौन कौन से हैं। और उसके अलावा एक क्वेश्चन पूछ सकता है आपको क्रॉप रोटेशन, फसल चक्र अपनाते हैं ना, ठीक है, अच्छे प्रोडक्शन के लिए, अच्छे उत्पादन के लिए अपने को अच्छी गुणवत्ता वाले अपने को उत्पादन प्राप्त हो, ठीक है। ये एक बार इसको उतार लीजिए फटाक से, ठीक है, उतार लिए जल्दी से, या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले ले जल्दी से। ऐसे मान लो छप गई ये क्वेश्चन, ठीक है, मैं मिटा देता हूं। ऐसा है कि मेरे ऊपर पूरा भरोसा रखो, आपके जो ओजीपी है उसको अच्छे से मेंटेन करवाऊंगा, मेरी गारंटी है, ठीक है। जो मैंने आपको क्लासेज प्रोवाइड करा रखी है, जिस बंदे ने अगर क्लासों को अच्छे से ध्यान देकर अगर पढ़ा होगा, ठीक है, उसके तो ऐसे मान लो फर्स्ट स्थान पर वही आएगा अपनी क्लास में, ठीक है। तो अच्छे से ध्यान देकर पढ़ा करो। और उसके अलावा मैंने यार क्या तुम्हारे लिए क्लासेज प्रोवाइड कराई है, मैराथन क्लासेज चलाई है, और फिर से एक बार गेस पेपर करवा रहा हूँ, ठीक है। अगर फिर आपकी अच्छी ओजीपी नहीं बनी तो फिर कोई मतलब नहीं है, कोई औचित्य नहीं है क्लासों का, ठीक है। अब इतना तो आपको सोचना चाहिए कि आपको घर वाले बाहर भेजे हैं, ठीक है, तो अपने को क्या करना चाहिए, पढ़ना चाहिए या फिर घूमना चाहिए, ठीक है। हाँ, मानता हूँ कि दोस्तों के साथ भी घूमना चाहिए, पर पढ़ाई के टाइम पढ़ाई, ठीक है, और घूमने के टाइम पे घूमने, ठीक है। अब बात करते हैं अपन, पहला जो क्वेश्चन रहेगा आपका तीसरे का, वो है मृदा उर्वरता, मृदा उर्वरता व उत्पादकता, मृदा उर्वरता व उत्पादकता। दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है, आप एक काम करना, इसी के अंदर आप दूसरा न डाल के वह मृदा उर्वरता व उत्पादकता है, उसी के अंदर आप डालिए खाद व उर्वरक, खाद व उर्वरक, खाद व उर्वरक, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन डालिए आप, दूसरे क्वेश्चन के अंदर है आपके प्राथमिक में द्वितीयक भू परिष्करण बताना आपको, प्राथमिक बोले तो प्राइमरी और सेकेंडरी टिलेज, प्राथमिक व द्वितीयक भूपरिष्करण, प्राथमिक व द्वितीयक भूपरिष्करण, ठीक है। अब आपका चलता है आगे है तीसरा क्वेश्चन। एक सेकंड, किसी का फ़ोन आ रहा है, एक मिनट, कोई डिलीवरी वाला का फ़ोन आ रहा है, एक सेकंड। आप इतनी देर इनको उतारे एक बार। हेलो भैया, मैं पाँच मिनट बाद में आपको कॉल करता हूँ, क्लास ले रहा हूँ अभी। ये एग्रीकल्चर erainstitute है ना, अपने जो JODHPUR हाईवे जाती है जैसलमेर वाली, उसके जस्ट पीछे जो पास में किसान भोजनालय है ना, तो उसके जस्ट पीछे ही है। या फिर एक काम करो आप, जो किसान भोजनालय के पास में अक्सर महादेव मेडिकल के नाम से है, हाँ, तो वहाँ पे देख के चले जाओ आप। हाँ ठीक है, ठीक है, चलो बच्चों आगे चलते हैं अपन। अब जो आपका तीसरा क्वेश्चन है वो ले लेते हैं अपन, खरपतवारों का आर्थिक महत्व, बहुत इंपॉर्टेंट है। खरपतवारों का आर्थिक महत्व बताना आपको, ठीक है, क्या बताना है? खरपतवारों का आर्थिक महत्व। चौथा क्वेश्चन है फसलों की वृद्धि व विकास, फसलों की वृद्धि व विकास है। इसके बाद में है, इसी के अंदर आप डालिए आप वह शून्य व न्यूनतम भूपरिष्करण, शून्य व न्यूनतम भूपरिष्करण, ठीक है। चार क्वेश्चन हो गए। अब पांचवा क्वेश्चन आपका है, मैं मार्कर चेंज कर लेता हूं एक बार। पांचवा क्वेश्चन आपका है, बीज बुआई की एक तो विधियां बतानी है, बीज, बीज बुआई की विधियां, बीज बुआई की विधियां या अच्छे बीज के गुण, या अच्छे बीज या सीड के गुण, क्वालिटी। ठीक है, पांच क्वेश्चन। छठवां क्वेश्चन लिखिए आप, प्रमाणित व प्रजनक सीड, या इसी के अंदर लिखिए आप व या बीज व दाने को, दाने के अंतर। ठीक है, इसके बाद में है आपका सातवां क्वेश्चन है, हाँ खाद व उर्वरक आ गया ना, ये आ गया आपके स्थूल कार्बनिक और सांद्रित कार्बनिक, स्थूल कार्बनिक व सांद्रित खाद को समझाइए या इनके बीच में अंतर क्या है ये बताना आपको। ठीक है, इसके बाद में लिखिए आप आठवां क्वेश्चन रहेगा आपका, मृदा जल पौधों में संबंध, मृदा जल पौधों में, मृदा पल जल पौधों में संबंध। और इसके अलावा लिख लीजिए आप, आप लिखिए एक क्वेश्चन और रह गया, इतने काफ़ी है अपने पास। अब आपको मैं बता देता हूँ जो आपका तीसरा क्वेश्चन आएगा उसमें से क्या क्या आएगा। पहला आएगा मृदा उर्वरता व उत्पादकता या, या खाद व उर्वरक के बीच में अंतर बताइए। दूसरा क्वेश्चन प्राथमिक व द्वितीयक भू परिष्करण क्या होता है बताना आपको। खरपतवारों का आर्थिक महत्व बताना है तीसरे क्वेश्चन के अंदर। फसलों की वृद्धि व विकास या, या शून्य व न्यूनतम भू परिष्करण के बारे में बताना है। अब जैसे आपकी आर्थिक महत्व के अंदर खरपतवार भी कई तो ऐसे है कि अपने को इनको सब्जी बनाने के लिए भी काम में लेते हैं, ठीक है, अपन जो फसलों को चारा बनाने के लिए भी काम में लेते हैं, ठीक है, जो खेत के चारों ओर बाड़ लगाते हैं उसके भी काम लेते हैं, ठीक है, कई औषधीय के रूप में भी लेते हैं अपन, कई दवाइयों के रूप में भी ले लेते हैं। तो इसका जो खरपतवार है इसका यही नहीं कि अपने को जो नुकसान ही पहुंचता है, इससे लाभ भी पहुंचता है अपने को, ठीक है। अब पांचों क्वेश्चन, बीज बुआई की विधियाँ या अच्छे बीज के गुण बताने हैं, सीड क्वालिटी बतानी है आपकी, प्रमाणित व प्रजनक सीड बताने हैं आपको, ठीक है। इसके बाद बीज व दाने के बीच में अंतर बताना है। सातवां क्वेश्चन, स्थूल कार्बनिक खाद और सांद्रित कार्बनिक खाद के अंदर आपको अंतर बताना है। आठवां क्वेश्चन है, मृदा जल पौधे में संबंध बताना है, ठीक है। और इसी के अंदर एक और लिख लो अगर लिखना चाहते हो तो, पौध पोषक तत्व या पौध पोषक तत्व, पौध पोषक तत्व लिख लो इसके अंदर, ठीक है। अब बड़े क्वेश्चनों के अंदर चलते हैं अपन, ठीक है। एक बार इसको उतार लीजिए फटाक से, थोड़ा जल्दी करवाते हैं, वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी, उतार लेंगे, स्क्रीनशॉट ले ले या फिर इसका, ठीक है। चलते हैं अपना आगे क्वेश्चन की तरफ। और दोस्तों ठोके करके आना है आपकी बार भी अपने पेपर को, ऐसे मान लो, ठीक है। अपने को ओजीपी अच्छी मेंटेन करके रखनी है, ऐसे नहीं कि अपने को ऐसे कि पास हो रहे हैं, पास होने से कुछ नहीं होगा। ओजीपी जो है उसको मेंटेन रखनी है अच्छे से, ठीक है। अब चौथे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। अब चौथा क्वेश्चन डालिए आप, चौथा का पहला, ठीक है। अब लिखिए आप, सिंचाई की विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए। सिंचाई की विभिन्न विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए, वर्णन कीजिए, विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए, ठीक है। जो सिंचाई की विधियां है उनकी विभिन्न विधियों का वर्णन करना है। दूसरा क्वेश्चन आपका है, पादप वृद्धि क्या है? पादप वृद्धि क्या है, ठीक है। इसी के अंदर है वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक, वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक, करने वाले कारक बताने हैं आपको, ठीक है। अब एक क्वेश्चन ले लेते हैं अपन। तीसरा क्वेश्चन आपका, समस्याग्रस्त, समस्याग्रस्त मृदा को परिभाषित कीजिए। समस्याग्रस्त मृदा को परिभाषित कीजिए वह उनके, वह उनके विभिन्न, विभिन्न प्रकारों, विभिन्न, विभिन्न प्रकारों को सूचीबद्ध, सूचीबद्ध करें तथा उनके उपचार की विवेचना कीजिए, तथा उनके उपचार की विवेचना कीजिए। उपचार की क्या कीजिए, विवेचना कीजिए। ये हो गया अपना उपचार की विवेचना कीजिए। इसके बाद में आपका है खरपतवार ले लो एक चौथा क्वेश्चन, ठीक है, क्योंकि हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। खरपतवार, खरपतवार प्रबंधन के, खरपतवार प्रबंधन के सिद्धांतों के बारे में, खरपतवार प्रबंधन के सिद्धांतों के बारे में लिखिए, लिखिए, लिखिए। खरपतवार खरपतवार प्रबंधन की रासायनिक विधियों का वर्णन कीजिए। खरपतवार, खरपतवार प्रबंधन, प्रबंधन की रासायनिक विधियों का वर्णन कीजिए, ठीक है। इसको उतारो, एक बार मैं नीचे देख लेता हूँ, एक क्वेश्चन और लिखा देता हूँ आपको, दिख रहा है आराम से। एक क्वेश्चन और नीचे लिखा देता हूँ, इनको उतारो आप। एक क्वेश्चन अपन ले लेते हैं।
भारत व भारत व राजस्थान के जल संसाधन जल संसाधन व सिंचाई का वर्णन करें। ठीक है, इसके अलावा तो एक क्वेश्चन और लिखो, या, या आपको यहाँ पे ये पूछ सकता है जल निकास क्या है, वह जल निकास क्या है, जल निकास क्या है, वह विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए, वह विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए। ठीक है, अब आपका जो चौथा क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो गया है। चौथे क्वेश्चन के अंदर से आपके चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, उनमें से आपको मैं पांच क्वेश्चन करवाया हूँ। ठीक है, अब जैसे चौथे क्वेश्चन के अंदर जो पहला क्वेश्चन है वो आपका है सिंचाई की विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए। जितनी भी सिंचाई की, जैसे ड्रिप मान लो, फुहारा मान लो, ठीक है, जो कुंड वगैरह वगैरह से अपन सिंचाई करते हैं, वो उनके बारे में आपको वर्णन करना है, अच्छे से समझाना है उनको। पादप वृद्धि क्या है, वृद्धि को प्रभावित करने वाले आपको कारकों के नाम लिखने हैं। इसके बाद में समस्याग्रस्त मृदा को प्रभावित करने वाले व उनके विभिन्न प्रकार की सूचीबद्ध करो तथा उनके उपचार की विवेचना कीजिए कि अपने को जो उपचार है वो किस प्रकार से करना चाहिए, अपने को डिस्कस करके उनकी विवेचना करना चाहिए। चौथा क्वेश्चन है खरपतवार प्रबंधन के सिद्धांतों के बारे में लिखिए, खरपतवार प्रबंधन की रासायनिक विधियां का वर्णन की लिखिए। पांचवा क्वेश्चन है भारत व राजस्थान के जल संसाधन व सिंचाई का वर्णन करें, या फिर ऐसे पूछ सकता है कि जल निकास क्या है व उनकी विभिन्न विधियों को समझाइए। ठीक है दोस्तों, तो आज की जो अपना गेस पेपर है वो कंप्लीट हुआ एग्रोनॉमी का। तो आशा करता हूँ कि जो आपकी जो तैयारी है वो अच्छे से मजबूत होगी। आप जो ये क्वेश्चन देख रहे हो तो आपको अच्छे से समझ में आ रहे होंगे, क्योंकि जिन बच्चों ने अगर जो क्लासें ली है अच्छे से एक शुद्ध मन से, ठीक है, तो उनके तो जो ये क्वेश्चन मैंने करवाया है गेस पेपर वो आसानी से समझ में आ रहे होंगे, क्योंकि अपने जो पढ़ा हुआ है, ठीक है, जिनके, जिनके द्वारा जो पढ़ा हुए हैं क्लासें, ठीक है, पढ़ी हुई है ना क्लासें, उनके तो आसानी से समझ में आ जाएगा। और जिनके एक बार भी नहीं पढ़ा, कोई बच्चे तो क्या करते हैं, कि जैसे कल का पेपर है और शाम को pdf खोलते हैं, ठीक है, तो इस प्रकार से तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आएंगे नहीं, ठीक है। और अगर जो बच्चे पहले से तैयारी कर रहे हैं, पहले से क्लास से लेकर आप नोट्स बना रखे हो, तो उनको आसानी से ये क्वेश्चन है जो मैंने गेस पेपर प्रोवाइड करवाया आपको, वो आसानी से क्वेश्चन हूबहू आपको मिल जाएंगे। मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आपके 75 से 80% agronomy के पेपर में से भी मिलेंगे। ऐसे मान लो क्वेश्चन छप गए, ठीक है, ऐसे मान लो क्वेश्चन छप गए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर करना, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना, ठीक है। और जो भी दोस्त इस पेज पर नए जुड़ते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाया करो, ठीक है। अब जो एक इन्फॉर्म और कर देता हूँ आपको कि आपसे मेरे इतनी सी रिक्वेस्ट है कि आप जो पेपर करते हो, ठीक है, उसके बाद में करने के बाद में आपको जो ये वीडियो है उसके कमेंट बॉक्स में छापना कि सर आपकी जो पेपर गेस पेपर बताया उसमें से इतना परसेंट आया है, क्योंकि जो नेक्स्ट पेपर बनाता हूँ उसके लिए मेरा मोटिव बना रहता है, क्योंकि जो पिछला इंफॉर्मेटिक्स का पेपर था उसमें से 80% हूबहू मिला था, तो मेरा भी मन किया कि अपने जो बच्चे हैं उनको पेपर हूबहू मिल रहा है, उनको हेल्प मिल रही है अपने बड़े भाई की तरफ से, ठीक है। तो मेरा भी मन करता है कि इनके लिए और भी अच्छा करूँ, अच्छे अच्छे पेपर बनाऊं क्यों ये अच्छी ओजीपी मेंटेन कर सके। तो मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर छापिए कि मेरा पेपर कैसा गया है, ठीक है, और कितने परसेंट आया है सर, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये पेपर आपको समझ में आया होगा, और पेपर को मेरा यही आपसे दुआ है कि पेपर को अच्छे से करके आइए, बेस्ट ऑफ लक, ठीक है, थैंक यू।